हेलो दोस्तों, क्या आप भी चाहते हो कुर्ते की कटिंग करना? तो इस वीडियो को पूरा देखना, हम आपको लिए लेकर आए हैं बहुत ही अच्छे तरीके से, आसान तरीके से कुर्ते की कटिंग करना। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं राजेंद्र कुमार, मेरे चैनल R.k.stitching में आपका स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, इसका नाप आपको बता देता हूँ। नाप है इसका इकतालीस इंच इसकी लंबाई है और सतारह इंच इसका तीरा है और इसकी बाजू की लंबाई है साढ़े चौबीस इंच। और दोस्तों इसका गले का नाप है वो है पंद्रह इंच और इसकी चेस्ट है छत्तीस इंच और कमर है बत्तीस, साढ़े बत्तीस इंच और इसकी हिप है अट्ठतीस इंच। तो इस नाप के अकॉर्डिंग मैं कुर्ते की कटिंग आपको समझाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों कटिंग करके आपको मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले करना क्या है दोस्तों, आपको मैं इस तरह से कपड़े बिछाने का तरीका बता देता हूँ। तो तरीका क्या है दोस्तों, जितनी हमारी चेस्ट होती है उसमें हमने छः इंच प्लस करना होता है। तो छत्तीस में छः इंच प्लस करेंगे तो बयालीस इंच आएगा और बयालीस इंच का चौथा हिस्सा होता है साढ़े दस इंच। चौथा हिस्सा हो गया साढ़े दस इंच। इसमें हम एक इंच ऐड करेंगे तो ये हो गया हमारा साढ़े ग्यारह इंच। तो इस नाप के अकॉर्डिंग आपने कपड़े को इस तरह से बिछाना है, कन्नी को छोड़कर इस तरह से हमारा यहाँ तक साढ़े ग्यारह होना चाहिए। और इसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, एक सीधे मार्के का ऊपर निशान लगाना है, जो मैंने पहले से लगा रखा है, आपको दोबारा से बता देता हूँ इस तरह। और अब करना क्या है दोस्तों, इसकी लंबाई का निशान लगाना है आपने। इकतालीस इंच इसकी लंबाई है तो हमने बयालीस इंच की एक इंच प्लस ऐड करते हुए निशान लगाना है। अब दोस्तों इस निशान को हम सीधा कर लेते हैं। और अब दोस्तों हमने शोल्डर का निशान लगाना है दो इंच पे यहाँ से। और अब दोस्तों हमने आर्म होल का निशान लगाना है, तो हमारी चेस्ट है छत्तीस इंच, तो इसका चौथा हिस्सा कर कर यहाँ पे हम निशान लगाएंगे। चौथा हिस्सा होगा छत्तीस का नौ इंच, तो नौ इंच पे हमने इस प्रकार निशान लगा देना है। और इन दोनों निशानों को पहले हम सीधा कर लेते हैं।
इसके बाद दोस्तों आपको मैं हिप का निशान लगाना बताता हूँ। यहाँ से पंद्रह इंच पे आपको हिप का निशान लगेगा। ये थोड़ा सा कुर्ते की लंबाई पे डिपेंड करता है, साढ़े चौदह भी रख सकते हैं, चौदह भी रख सकते हैं। और इसके बाद हम कमर का निशान सोलह इंच पे लगाते ही हैं, तो आपने सोलह इंच पे लगा लेना है। और इसके बाद दोस्तों पंद्रह इंच हमारा गला है तो हम यहाँ से ढाई इंच रखते हैं। पंद्रह, सोलह और चौदह इंच गला हो तो यहाँ से ढाई इंच रखता हूँ मैं, आप भी ढाई इंच रख सकते हैं, एक दो सूत ज़्यादा भी। और तीरा है हमारा सतारह इंच, तो सतारह का हाफ होगा साढ़े आठ और इसमें हाफ इंच प्लस करते हुए ये निशान लगा लेना है। और दोस्तों तीरे के निशान से गले के निशान तक आपने मिला लेना है इस प्रकार।
और दोस्तों इसके बाद मैं आपको सामने का निशान लगाना बताता हूँ। अगर आपने सामने में फिटिंग रखनी है तो सवा इंच ऐड कीजिए, छत्तीस इंच है तो मैं इसमें fitting kurta रख रहा हूँ तो सवा इंच ऐड करूँगा तो सवा दस हो गया। अगर आपने लूज़ रखना है थोड़ा तो आप इसमें डेढ़ इंच प्लस कर सकते हो, और थोड़ा और भी फिटिंग रखना चाहते हो तो इसमें साढ़े चार इंच प्लस करके जितनी हमारी चेस्ट आती है उसका चौथा हिस्सा कर कर साढ़े चार, साढ़े पाँच और छः इंच तक ऐड कर कर आप निशान लगा सकते हो। और यहाँ से साढ़े बत्तीस है हमारा, तो साढ़े बत्तीस का जो चौथा हिस्सा होता है वो आठ इंच एक सूत, और इसमें भी यहाँ से भी मैं सवा इंच ऐड करूँगा तो ये निशान हो गया मेरा नौ इंच तीन सूत का। तो यहाँ पे मैं मार्का लगा लेता हूँ। और हिप है हमारी अट्ठतीस इंच, तो अट्ठतीस का चौथा हिस्सा है जो साढ़े नौ, और साढ़े नौ में मैं सवा इंच प्लस करूँगा तो पौने ग्यारह आ जाएगा, तो मैं पौने ग्यारह पे निशान लगा लेता हूँ। अब दोस्तों आपने घेरे का निशान लगाना है, तो घेरे के निशान लगाने के लिए दोस्तों आपने क्या करना है, ग्यारह इंच पे दो इंच हिप के निशान से दो सूत आपने हिप के निशान से घेरे को ज़्यादा लगाना है, दो सूत का। और अब हमने क्या करना है दोस्तों, फट्टी की मदद से इस निशान को मिला लेते हैं इस प्रकार। अगर आपका स्टमक बाहर है तो फट्टी को यहाँ से दूसरी साइड दूसरे तरीके से रखना है, पर इसका स्टमक बाहर नहीं है, पेट बाहर नहीं है, तो मैं इस तरह से लगा रहा हूँ। और ये निशान आपने बिल्कुल सीधी फट्टी से लगाना है इस प्रकार। और दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ जो आर्महोल का हम राउंड बनाते हैं वो निशान किस तरह अंदर लगाएं। तो हमारा तीरा सतारह इंच, सतारह में से एक इंच कम कर दीजिए आप तो हो जाएगा हमारा सोलह इंच। सोलह का हाफ हो गया आठ, आठ पे आप निशान लगा लीजिए। आपका जितना तीरा उसमें से एक इंच कम कर कर और उसका हाफ कर दीजिए और यहाँ पे निशान लगा लीजिए, बिल्कुल सही आर्महोल बनेगा आपका। और यहाँ से हम राउंड दे देते हैं।
और दोस्तों जो हमारी कुर्ते की सामने की पट्टी का निशान है मैं पंद्रह इंच पे लगाता हूँ, गले के निशान से यहाँ से पंद्रह इंच पे। अगर आप तीन काज करना चाहते हो तो यहाँ से बारह इंच पे भी लगा सकते हो। अगर आप चार काज करना चाहते हो तो पंद्रह इंच पे लगाइए। और ये हमारा कुर्ता है जो गोल घेरे का है, तो यहाँ से मैं थोड़ा सा आपको शेप देकर बता देता हूँ भी ये गोल घेरे का कुर्ता है। और यहाँ से मैं हाफ इंच जो फट्टी जो सामने की मैं फट्टी बनाता हूँ इसमें हाफ इंच यहाँ से कटिंग करता हूँ। कोई सेंटर से कटिंग करता है पर मैं यहाँ से कटिंग करता हूँ, तो ये निशान लगाया मैंने। अगर आप सेंटर से कटिंग करना चाहो पट्टी बनाने के लिए तो सेंटर से कटिंग कर सकते हो। और दोस्तों अब हम इसकी कटिंग है जो कर लेते हैं पहले सामने की, बाद में आपको बैक की कटिंग करके भी बताएंगे।
दोस्तों अगर आपको इस वीडियो में कुछ समझ में आ रहा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इस वीडियो जो मेरा चैनल है इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। दोस्तों ये कटिंग करने के बाद दोस्तों अब अपने बैक को भी कुछ इस तरीके से जो हमने साढ़े ग्यारह आपको बताया था वही निशान बैक में लगाना है और बैक को भी बिल्कुल सीधा रखना है। आपने आपने बैक भी इस तरह से बिठा लेनी है प्रेस की मदद से, और अच्छे से आपने बैक को बिछाना है। और उसके ऊपर जो हमारा सामना हमने कटिंग किया था वह हम बिछा लेते हैं इस प्रकार। अच्छे से आपने सामने को भी पूरा मिलाकर जो बिठाना है। और दोस्तों अब आपने करना क्या है, हमारा एक बैक में दो निशान लगते हैं, एक तीरे का निशान और एक आर्मोल का निशान। तो आपने तीरे का निशान जो हमने बैक सामने में पहले लगाया था वहाँ से, और जो गले की कटिंग है वहाँ से हाफ इंच ऊपर निशान लगाना है। तो इस फट्टी की मदद से हम इस दो निशानों को इस तरह से मिलाएंगे। इस तरह से आप बैक में तीरे का निशान लगा सकते हो। और तीरा हमारा था सतारह इंच, तो सतारह का हाफ करके और उसमें हाफ इंच प्लस करते हुए ये निशान हमारा लग गया है। और इसके बाद दोस्तों ये निशान इस प्रकार यहाँ से जो हमारे सामने की आर्मोल की कटिंग हुई होती है उससे हमने एक इंच अंदर की तरफ रखना होता है ये निशान। और इस प्रकार ये भी निशान हम सीधा कर इसे गोल कर देते हैं, थोड़ी सी गुलाई दे देते हैं। दोस्तों बस बिल्कुल कुछ भी नहीं करना आपने और इसमें, और बैक को भी अच्छे तरीके से हम कटिंग कर लेते हैं।
बैक को कटिंग करने के बाद दोस्तों आपने क्या करना है, बैक को पीछे से एक इंच कट कर लेना है। अगर आपका स्टमक बहुत ज़्यादा बड़ा है तो एक इंच कट कीजिए, नहीं तो हाफ इंच कट करना बहुत ज़रूरी होता है। तो हमने इसे बैक में से हाफ इंच कट कर दिया है, बैक की लंबाई हाफ इंच कम कर दी है। और यहाँ से अब हम इसे गोलाई में कटिंग कर लेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार हमारी कुर्ती की कटिंग जो सामने और बैक की पूरी हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो हमें बताइए, हम इसकी बाजू की और तीरे की जो पार्ट है वो अगली वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। तो थैंक यू दोस्तों, thank you so much video देखने के लिए। अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों।